नमस्कूर दोस्तों स्वागत है आपके अपना एक चैनल यूपी किसान हमारा दावन किसान मियों आज इस रूडियो में आप सभी हम बताएंगे कि धान में जिंक कप डाले जिंक डालने से क्या फायदा होती है क्या जिंक डालने से तो क्यों किसन में धान एक ऐसी फदल है जिसमें कि अगर जिंग की मातरा नहीं हो तो इसमें अन्यक विमार यहां फेलती है तो किसान वाईयों वीडियो में आपको बताएंगे जिंग के बारे में कि जिंग द्धान में क्यों डालें क्या उसकी रिस्पांस मिलती है तो फटा फट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए जो भी कि इस वीडियो में आप सभी को हम बताएंगे जिनके सभी खासियत धान के खेती के लिए तो चलिए स्टर्ट करते हैं जिनक की बता है ना ही पूथे की चीज की जरुथ होती है कुटी कि मतलब तत्को को सब्सक्राइब करेंगे पूढाम के अफिर या आपको दिखाते हैं दिखाते हैं आपको कल्ले कितने हुए है आप काउंट करते रहे हैं कि वीडियो में देखते रहे हैं कि अब दखिए नीचे से भी कल्ले आ रहा है आपको नहीं देखने को मिलेगा तो की फ्रेंट्स अगर आप उन्हीं अगर देल जिंक जो आती है तो फंगिसाइट की वीडियों कि जो होती है और पोधे में जिंक भी मिल जाएगी और सुलफर मिल जाएगी ताकि जो पत्ते पकेंगे या खेरा विमारी लगेगी ऐसा कोई आपको दिक्कत नहीं देखने के पहलेगी आपके धान के खेती के लिए क्योंकि जो धान खेती हो किसाइट में उसमें खेरा विमारी लगने से पोधे काफी दिक होती है तरफ त्सवारी तोकितर में यह जो रितित पर्शेंट जिंक है वह किशन में पोधों में हारा भरा ग्रूथ और जैसकते हुए जो पौधे की है वह कितना मोड़ा तगड़ा है अलग अलग पोदे और विजेख सेते हैं कितना जादा छोटे छोटे वी कल्ले आ रहें आपको दिखाए हैं जेखिए यहां पर दूक यह आए हैं सभी धान के प्लांट से अच्छी खास भी कल्ले आए हैं और जो जिंक है उसको आप अगर डा सब्सक्राइब आती है सब्सक्राइब जिंक आती है उसको आप अगर डालते हैं तो इसको पहली या दूसरी मतलब सेकेंड में इसको डालनी है जो है यह 30 प्रेशंट जिंक वह पोधों में हर्य भरा और काफी पोधों को मदद करता है या जिंक उसके बुआई से लेकर कटाई तक की स्टेज में जिंक की सबसे बड़ी भूमका निवाती है धान के खेती के लिए जिंक तो किसान में यह यह जो जिंक है आप किसी भी कंपनी ले सकते हैं या दसा नहीं हो क्योंकि सलफ़वर और त्नैटिस परसेंट जिंक जिसमें भी यूग तो उसको अपले सकते हैं जब डालें जबकि आपको खेत में नहीं है नहीं है नहीं है हमारे वहाँ दो तीन दीन से लागता दूप हो यह बहुत पचास पाने तालिस टंपरेचर तो किसर में हो आप आपको दो से लिए का हमारे खेत में खरपतवार भी आपको नहीं दीख पा रहे होंगे वहाँ हर्विसाइड जो कि बहुत ही बहतर काम किया है और खेत में कोई खरपतवार नहीं है जो बहुत हैं जो लेवर थे वह मतलब धान के साथ जो नरसरी में कुछ सवाई घास होती सबसे जादे उसको ही डाल दिये थे तो वह अभी है प्लांट में कहीं आपको दिख पा रहा होगा तो उसको आपको ध्यांस से लिवर के मादम सबको निकल वा लेनी है क्योंकि वह जो इस परिकार के अपको फैल जाएगा ठीक है ना तो जितने भी किसान बंदों धान की ख सकता होती है जिंग की जो कि जिंग की भूमिका सबसे ज़्यादा निभाती है धान की खेती के लिए तो जितने भी किसान बंदू है वह अपने खेत में डालें क्या उसकी डोज है पर एक आपको साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो असी से नब्बे सोर पर तक मतलब कहीं कह अलग अलग रेट है वह आपको मिल जाएगी या लोकल मर्केट में इसको ले सकते हैं तो किसान में वीडियो कैसा लगा वीडियो को सब्सक्राइब कर दिएगा क्योंकि आपके लिए हम ऐसा ही इन्फार्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे अपने खेत में आप जिंग डाल करते हैं और ना है उससे कुछ इतिकत नहीं तो आप तुमारे चनलों को जरुब सपोर्ट कीजिए जाहन बहुंद मात्र में